ओ 500 500 वोल्ट है यार, गजब। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विशाल और आज हम यहाँ पर बनाने वाले हैं एक छोटा सा generator. और भाई इस generator को बनाया मैंने टोटली कबाड़ से, जो कि 220 वोल्ट जनरेट कर सकता है और डायरेक्टली आप इस अंदर एलईडी बल्ब को चला सकते हो, मोबाइल चार्ज कर सकते हो। तो भाई चलते फटाफट से स्टूडियो के अंदर देखते हैं इसको मैंने कैसे बनाया। तो चलो रुको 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 रुको, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर देना और चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। अब चलो।
Mr. Dharoniya.
तो भाई मेरे पास है यहाँ पर एक स्विंग मोटर, जिसे synchronous motor बोला जाता है, और इसको मैंने निकाला है पुराने cooler के अंदर से। ये cooler के अंदर हमारी लगी हुई थी जो ख़राब हो चुका था, तो मैंने उसके अंदर से निकाल लिया है। अगर आपके पास नहीं है पुराना cooler तो ये सत्तर रुपये में मार्केट में ईजिली मिल जाती है। इसकी खास बात ये होती है कि 220 वोल्ट डायरेक्टली चल जाती है और इसका आरपीएम जो है फाइव टू सिक्स आरपीएम होता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्लो है। हमारा जो फ्रेंड है ना, उससे भी काफ़ी ज़्यादा स्लो है ये motor. देख सकते हो यार, ये जो काफ़ी स्लोली घूमता है, लेकिन इसका खास बात ये होता है कि भाई इसको एज ए generator के रूप में अगर यूज़ किया जाए तो ये काफ़ी अच्छा खासा वोल्टेज जनरेट करके दिखा देता है। तो भाई यहाँ पर हम इसे फ़ैन तो नहीं बना सकते, generator ज़रूर बना सकते हैं। तो देख सकते हो कि मैं इसके अंदर एक एलन की लगा रहा हूँ और उसके बाद धीरे धीरे घुमा रहा हूँ, तो देख सकते हो इसका जो है 140 वोल्ट 150 वोल्ट के आसपास जनरेट हो रहा है और थोड़ा स्पीड घुमाएंगे तो 400-500 वोल्ट तक निकल सकता है, जो कि बहुत ज़्यादा होता है। अब भाई यहाँ पर क्या है कि इसको हम generator बनाएंगे तो इसका जो छोटा सा आपको दिख रहा है शाफ्ट, इसको motor से नहीं घुमा सकते क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा टाइटली घूमता है। तो यहाँ पर क्या करना होगा, सबसे पहले इसको ओपन करना होगा और ओपन करने के बाद में इसके अंदर जो गियर सिस्टम लग रहे हैं इन सभी को रिमूव करना होगा। ये जो गियर है काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी के होते हैं भाइयों, तो इनको फेंकना मत क्योंकि ये आपके किसी और प्रोजेक्ट में काम आ जाएंगे, ठीक है। तो हम सबसे पहले इन गियर को निकाल लेंगे यहाँ पर और अंदर की जो प्लेट है इस प्लेट को भी निकाल देंगे। इसको निकालना काफ़ी सिंपल है, इस टाइप से मैंने जैसे वीडियो में दिखाया है उस टाइप से निकाल सकते हो। और अंदर की साइड में जहाँ पर जो गियर होल्डर लगे हुए इनको भी निकाल देंगे तोड़कर, तो इनको तोड़ना काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। अब भाई यहाँ पर क्या करना होगा, इस प्लेट को लगाना है और वापस से हम सुपर ग्लू के द्वारा इसको अपनी जगह पर फिक्स कर देंगे। और भाई अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर लीजिए, और अगर आप फेसबुक पे देख रहे हो तो पेज को फॉलो ज़रूर कर लेना ऐसी टाइप की नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए। फाइनली गाइस अब यहाँ पर हमारा generator बनके तैयार हो चुका है। अब यहाँ पर हमें एम डी एफ बोर्ड का पीस लेना होगा और एम डी एफ बोर्ड नहीं तो आप प्लाईवुड का भी यूज़ कर सकते हो। अब भाई यहाँ पर क्या करना होगा, इस generator को इस जगह पर चिपकाना होगा। तो यहाँ पर मैं ग्लू गन का यूज़ कर रहा हूँ। ग्लू गन को यहाँ पर इस, इस टाइप से लगाकर इसको अच्छी तरीके से चिपकाना होगा, क्योंकि भाई यहाँ पर क्या होने वाला है वाइब्रेशन, जिसके कारण ये खुल सकता है। तो आपको ध्यान से इसको अच्छी तरीके से मजबूती से चिपकाना होगा।
तो फाइनली गाइस अब ये मजबूती लग चुका है। अब यहाँ पर मेरे पास एक हेयर ड्रायर की motor है, क्योंकि मेरे पास एक पुराना हेयर ड्रायर पड़ा था जो कि ख़राब हो चुका था, उसका मैंने निकाल लिया है। अगर आपके पास ये motor नहीं है तो आप कोई टॉय motor का भी यूज़ कर सकते हो जो कि टॉयज़ के अंदर से निकलती है, उसके अभी काफ़ी अच्छा यहाँ पर रिजल्ट मिल जाएगा। अब यहाँ पर मेरे पास एक जेल पेन का रिफिल था जिसका मैं यहाँ पर कनेक्टर बना रहा हूँ, तो आप देख सकते हो ये काफ़ी अच्छे से काम करने वाला है। अगर आपके पास जेल पेन नहीं है तो आप कोई और जुगाड़ भी लगा सकते हो भाइयों यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हो motor हवा में लटकी हुई है। अब यहाँ पर इसके नीचे की साइड में हमें कुछ लगाना होगा, तो यहाँ पर मेरे पास एक प्लाईवुड थी, उस प्लाईवुड को मैंने कट करके यहाँ पर लगा दिया है सिंपली। अब इसको चिपका देंगे ग्लूगन से और नीचे की साइड से प्लाईवुड जो है उसको हम लगाएंगे सुपर ग्लू से। अब यहाँ पर मेरे पास ऊपर की साइड में जो है ग्लूगन लगाने का ही ऑप्शन है, क्योंकि हम सुपर ग्लू लगा देंगे तो motor के अंदर जा सकता है और उसको ख़राब कर सकता है। अब यहाँ पर एक बल्ब होल्डर लेंगे हम, जिसके अंदर हमारा बल्ब लग सकता है, और साइड में देख सकते हो हम यहाँ पर डायरेक्टली हमारा कुछ मोबाइल चार्जिंग भी यूज़ कर सकते हैं इसके अंदर। अब हमारे generator के अंदर से दो वायर निकल रहे हैं, उसको यहाँ पर इसके अंदर कनेक्ट कर देंगे हम भाइयों। अब यहाँ पर कनेक्ट करने के बाद हमें क्या करना होगा, इसको यहाँ पर हमारे बोर्ड के ऊपर चिपकाना होगा। तो आप चिपका भी सकते हो और आप नहीं चिपकाना चाहते हो तो नहीं भी चिपका सकते हो। इसका वायर मैंने थोड़ा यहाँ पर छोटा कर दिया है, क्योंकि यार बड़े वायर रहेंगे तो बहुत सारे बोलेंगे कि आपने कहीं और से करंट दिया होगा, ऐसा वैसा, आपने फेक वीडियो बनाई है तो ऐसा वैसा बोलोगे। तो भाई हम यहाँ पर फेक वीडियो नहीं बनाते, हमारी सारी वीडियो रियल होती है। हम ऐसा नहीं कि फेक वीडियो बनाकर कुछ भी दिखा देते हैं। अब यहाँ पर मेरे पास एक स्पीड कंट्रोलर है भाइयों, जो कि मैं इसके अंदर लगाऊंगा ताकि वोल्टेज हमारा कंट्रोल कर सकें। इसका कनेक्शन काफ़ी सिंपल है, हमारा ग्रीन और रेड वायर हमें डायरेक्टली motor के अंदर लगाना है और यहाँ पर आप देखते हो मैं स्पीड कंट्रोल को चिपका दूंगा और एक 12 वोल्ट का फीमेल सॉकेट लेने वाला हूँ। और यहाँ पर जो ब्लैक वाला वायर है स्पीड कंट्रोलर से उसको डायरेक्टली हमारे सॉकेट के अंदर, और रेड वाला जो वायर जा रहा है सॉकेट के अंदर से उसको डायरेक्टली motor के अंदर लगाना है। तो सिंपल सा हुआ कनेक्शन है, कोई ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है। आप देख सकते हो फोटो का स्क्रीनशॉट ले सकते हो, इसका कनेक्शन कर सकते हो। अब हमारे सॉकेट को भी यहाँ पर लगा देंगे और देख सकते हो हमारे जो ये स्पीड कंट्रोलर है हमारे वोल्टेज को कंट्रोल करेगा यहाँ।
तो गाइस फाइनली यहाँ पर हमारा पूरा generator बनके तैयार हो चुका है। तो गाइस अब यहाँ पर इसको हम पावर सप्लाई देंगे, इसके लिए यहाँ पर मैं पिन लगा देता हूँ। और ये जो देख सकते हो यहाँ पर मैंने दो इस टाइप से एलिगेटर क्लिप्स लगा रखे हैं। अब सबसे पहले यहाँ पर एक 3.7 वोल्ट का छोटा सा सेल यूज करेंगे। यहाँ पर मैं इसका कनेक्शन कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसका कनेक्शन कर दिया है। अब यहाँ पर इसको मैं चालू करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं तो देख सकते हो भाई यहाँ पर जो हमारा motor चल रहा है लेकिन काफी स्लो चल रहा है इसके अंदर। अब यहाँ पर मैंने इसकी स्पीड बढ़ा दी है। तो फाइनली गाइस यहाँ पर हमारी motor चल रही है। अब यहाँ पर देखिए आउटपुट कितना मिल रहा है इसमें। इसके अंदर यहाँ पर मैं मल्टीमीटर यूज करूंगा और यहाँ पर दोनों को लगा दूंगा। अब भाई अगर आप इसको घर पे बनाते हो तो आपको ध्यान रखना होगा मल्टीमीटर के अंदर जो आपको यहाँ पर जो है एसी करंट इसके अंदर डिटेक्ट करना है। अब डीसी करंट मत करना हो ना, आपका मल्टीमीटर खराब हो जाएगा। ये जो एसी करंट बनाता है जो हमारे घर के अंदर आता है, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने इसका कनेक्शन कर दिया है। अब यहाँ पर इसको चालू करते हैं।
देखो भाई अभी जो है यहाँ पे काफ़ी कम स्पीड है और यहाँ पर ये जो है सत्तर इकहत्तर वोल्टेज जनरेट कर रहा है। अब यहाँ पर फुल स्पीड करूंगा इसकी मैं। देख सकते हो भाई यहाँ पर हमारा जो 140 150 वोल्टेज के आसपास यहाँ पर जनरेट हो रहा है। अब यहाँ पर 145 वोल्टेज जनरेट हो रहा है इसके अंदर से, जो कि हमारा जो मोबाइल चार्ज है वो कर सकता है इजीली। और ये देख सकते हो यहाँ पर हमारी जो बैटरी है कितनी छोटी सी बैटरी है। अब यहाँ पर हम एक 12 वोल्ट की बैटरी यूज करेंगे और यहाँ पर इसका आउटपुट देखेंगे कितना मिलता है। अब इसके कनेक्शन में एक 12 वोल्ट की बैटरी के अंदर यूज करने वाला हूँ, तो यहाँ पर मैं इसके लगा दूंगा कनेक्शन। अब यहाँ पर भाई आपको दिखाता हूँ इसको चालू करके। तो अब यहाँ पर देखना ये जो मैं चालू करूंगा और इसका जो वोल्टेज आप देखना। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो मैंने इसको बस चालू ही करा है और यहाँ पर 200 जो 20 वोल्ट हमारा निकल रहा है, जो हमारे घर के अंदर आता है ना 220 वोल्ट 230 वोल्ट, वो यहाँ पर हमारा जनरेट हो रहा है। और बस इसको चालू ही किया करा है अभी हमने, इसका स्पीड नहीं बढ़ाया। हम यहाँ पर इसकी स्पीड बढ़ाएंगे। भाई साहब आप देख सकते हो यहाँ पर 200 300 वोल्ट हमारे निकल चुके हैं यहाँ पर, और इसकी स्पीड अभी और बढ़ाने वाली है। भाई साहब 400 वोल्ट, ओ भाई साहब, ओ 500 500 वोल्ट है यार, गजब भाई। इसकी जो फुल स्पीड करने पर इसके अंदर से 530 वोल्ट निकल रहा है। भाई साहब ये काफी ज्यादा वोल्टेज है, लेकिन गाइस इसको हम यहाँ पर डायरेक्टली 12 वोल्ट की बैटरी से चालू करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो 230 वोल्ट इसके अंदर से जनरेट हो रहा है। तो अब यहाँ पर बंद करेंगे और इसका आउटपुट जो हमें मिल रहा है उसमें हम यहाँ पर चेक करने वाले कि इससे कुछ चला सकते हैं या फिर नहीं चला सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर मेरे पास एक एलईडी बल्ब है जो कि आप देख सकते हो यहाँ पर 220 वोल्ट पर चलता है डायरेक्टली ये। तो यहाँ पर हम इसके अंदर लगाने वाले इसको, ठीक है गाइस यहाँ पर मैंने इसको लगा दिया। अब यहाँ पर मैं इसको चला कर दिखाता हूँ आपको, ठीक है। तो इसको ऑन कर दें, वन टू थ्री। फाइनली गाइस देख सकते हो यार हमारा जो बल्ब है यहाँ पर चलने स्टार्ट हो चुका है। और देख सकते हो कि यहाँ पर बल्ब जो हमारा काफ़ी अच्छे से चल रहा है। आपको हो सकता है कि यहाँ पर ये जो है फ्लक्चुएट करता हुआ दिखे, लेकिन गाइस ये जो है कैमरे के अंदर आता है। अगर आपने देखा होगा, आप वीडियो रिकॉर्डिंग करना अपने मोबाइल के अंदर और टीवी के सामने या फिर अपने डायरेक्टली ट्यूबलाइट के अंदर देखना, ये फ्लक्चुएट करता हुआ दिखेगा, क्योंकि ये जो है ना पल्स जनरेट होती है हमारी एसी करंट के अंदर, तो वो भी यहाँ पर बन रही है यहाँ पर पल्स। अब भाई यहाँ पर इसकी स्पीड थोड़ी और बढ़ाएंगे हम, और भाई साहब देख सकते हो यार भाई वो इसकी जो ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा हो चुकी है यहाँ पर। मैं इसको कम कर दूंगा, हो सकता है कि ज़्यादा वोल्टेज जाने पर हमारा बल्ब खराब हो सकता है। तो गाइस यहाँ पर हमने हमारे पूरे स्टूडियो की लाइट को बंद कर दिया है और अब यहाँ पर हमारे पास एक बल्ब है और इसको यहाँ पर चालू करेंगे और देखेंगे। तो फाइनली गाइस आप देख सकते हो कि हमारा जो यहाँ पर बल्ब चालू हो चुका है और यहाँ पर जो हमारे रूम के अंदर जो भी आपको लाइट दिख रही है वो सारी सारी इस बल्ब के अंदर हो रही है। और इस रूम के अंदर काफ़ी अच्छी यहाँ पर रोशनी दे रहा है यहाँ पर। लेकिन भाई क्या होता है कि हमारे रूम के स्टूडियो के अंदर जब हम वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं तो कैमरे को चाहिए बहुत सारी लाइट यहाँ पर। तो हमारे यहाँ पर बस एक बल्ब जल रहा है जो कि इतनी ज़्यादा आपको रोशनी नहीं दिखेगी, लेकिन बहुत अच्छी रोशनी यहाँ पर दे रहा है ये भाइयों, क्योंकि ये फुल यहाँ पर जल रहा है। अब यहाँ पर इसकी स्पीड बढ़ाएंगे तो देख सकते हो यहाँ पर इसका जो आप देख सकते हो कितना ज़्यादा ब्राइटनेस हो चुका है।
तो गाइज यहाँ पर बहुत सारे मुझे बोलेंगे कमेंट करके कि विशाल भाई ये फेक है, तो भाई ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ये बिल्कुल रियल है। आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कि यहाँ पर देख सकते हो कुछ भी नहीं है नीचे की साइड में, कोई भी वायर नहीं जा रहा, बस इस वायर के अंदर जो कि यहाँ पर डायरेक्टली बैटरी से जा रहा है। और भाई यहाँ पर देख सकते हो कुछ भी नहीं है इसके ऊपर नीचे की साइड में, क्योंकि यार भाई बहुत सारे यूट्यूबर क्या करते हैं पैसे बनाने के लिए, व्यूज बनाने के लिए क्या करते हैं कि झूठे वीडियो बनाते हैं, फेक वीडियो बनाते हैं, जो कि नीचे की साइड से कहीं से वायर दे देते हैं, कोई बैटरी लगा देते हैं एक्स्ट्रा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आप देख सकते हो कि यहाँ पर कुछ भी नहीं है। मैं इसको चालू करता हूँ वापस से और देख सकते हो भाई ये जो चल रहा है यहाँ पर, और यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर कुछ भी नहीं है, बस एक वायर के अलावा इसके अंदर कुछ भी नहीं है। देखो भाई कुछ भी नहीं है। अब यहाँ पर देख सकते हो ये काफी अच्छे से काम कर रहा है। और भाई आपको ध्यान रखना है कि ये जो करंट बन रहा है इसमें आपको झटका लग सकता है, क्योंकि भाई यहाँ पर क्या होता है कि बहुत सारे बोलते हैं कि यार विशाल भाई आपने बैटरी के दान दोनों टच कर लिए तो करंट नहीं लग रहा, क्योंकि भाई ये 12 वोल्ट डीसी है और ये जो है यहाँ पर 220 वोल्ट एसी है। अब जब तक आपको भाई वो 70-80 वोल्ट से ऊपर जो होता है, 70-80 वोल्ट से जब ऊपर जाने लगता है तो हमें करंट महसूस होने लगता है। और भाई ये जो है 230 वोल्ट निकल रहा है इसमें चालू करते से, जो कि आपको झटका दे सकता है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, इसके ऊपर हाथ नहीं लगाना है। ये जो डीसी करंट है 12 वोल्ट, इस पर करंट नहीं लगता है, इसमें करंट लगने वाला है आपको, ठीक है। तो गाइस हमारा generator जो है यहाँ पर बहुत शानदार तरीके से चल रहा है और वोल्टेज भी आप देख सकते हो यार भाई वो काफी अच्छे यहाँ पर निकाल रहा है और हमारे जो बल्ब है वो भी काफी ब्राइट हो गया यहाँ पर चल रहा है। तो आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताना, अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर हो तो सब्सक्राइब कर देना, फेसबुक पेज पे देख रहे हो तो पेज को फॉलो कर लेना इसी टाइप की वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं वीडियो में, जय हिंद जय भारत, बाय बडीज।